Hello friends, welcome back my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट का काउंट कर सकता है, कौन सा स्टॉक आप ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल I hope आप लोगों को याद होगा किस तरीके से हम लोग थोड़ा सा बायस थे, मैं थोड़ा बायस था कि नहीं मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ जा सकता है। कुछ पॉइंट मैंने आपको बताया था, हिट द लाइक बटन, इतने लोग कल का वीडियो देखे होंगे। और मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि नहीं मार्केट हर दिन गैप अप खुल रहा है और क्लोजिंग 34,200 गैप अप खुल रहा है, फिर सेलिंग आ रहा है। तो ये तीन टाइम ऑलरेडी हो चुका है गैप अप खुलने के बाद नीचे क्लोजिंग। अगर ये फोर्थ टाइम फ्लैट या ऊपर खुला, गैप डाउन खुला तो थोड़ा सा साइडवेज या फिर प्राइस एक्शन के लिए प्लान करेंगे। लेकिन अगर गैप अप खुला या फ्लैट खुला थोड़ा सा बाइंग के लिए मोमेंटम हो सकता है, सी के साइड मोमेंटम हो सकता है। ये आप लोग बोल सकते हो कि नहीं 25% आप लोगों का एनालिसिस होता हुआ था, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। और एक पॉइंट मैं बार बार आपको बताता हूँ, इसलिए ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करके रखो तो आपको समझ में आएगा किस तरीके से एक्सपायरी डे पे मोमेंटम होता है। क्योंकि मैं एक पॉइंट आप बार बार आपको बताता हूँ, मैं पहले बायर था, ऑप्शन बायर था, ऑप्शन बायर में जब ज़्यादा पैसा बनने लगा फिर मैं सेलिंग करने लगा। तो ये सारे मोमेंटम मैं हमेशा मार्क करके रखता था, कब ये मोमेंटम होता है, कौन से कंडीशन में हो सकते हैं, प्रोबेबिलिटी क्या है, थ्योरी क्या है। तो इस तरीके से मैंने लास्ट थ्री, मतलब अगर एक मंथ का बात करूँ, ऑलमोस्ट टू टू थ्री अगर वीक हम लोग देखेंगे, मार्केट दैट टू कि सेलिंग साइड प्रेशर में रहा है। एक मंथ के अंदर एटलीस्ट, अ, कॉल के साइड भी एक मोमेंटम हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें अलाइन हो गया एक साथ। और एक पॉइंट अलाइन हुआ कि नहीं last time previous time bank Nifty ऊपर की तरफ मूव किया, उसके बाद 34,200 मार्केट को ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए था। अगर सेलर देखेंगे इट शुड बी फास्ट, यहाँ पे फास्ट मोमेंटम हुआ, इसके बाद इसको नीचे चला जाना चाहिए था। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर ये बार बार पॉज ले रहा है और प्रीवियस ट्रेंड अगर पॉजिटिव है तो चांसेस है यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनते आ रहा है और लास्ट स्विंग क्रॉस करते ही साथ हम लोग बाई कर सकते हैं, या फिर सिंपल ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद जब ये डे का हाई क्रॉस करेगा तब हम लोग बाई कर सकते हैं। हिट द लाइक बटन, इतने लोगों ने एनालिसिस देखा था सो दैट कि नहीं कैन अंडरस्टूड, क्योंकि आप लोग बार बार ये बोलोगे कि नहीं सर पहले आप, अ, ट्रेडिंग आइडियाज़ देते थे, टेलीग्राम में पोस्ट करते थे, बीस रुपये का पचास रुपये का कॉल तीन सौ छः सौ होते हुए हम लोगों ने देखा है, सर अभी क्यों बंद किए? फर्स्ट थिंग मेरा इंटेंशन ये कभी नहीं था कि नहीं आप लोगों को एक दिन का पैसा कमा के देना। मेरा इंटेंशन ये हमेशा रहता है कि नहीं आप लोग हमेशा कैसे एक थ्योरी को लेकर हमेशा घर के लिए पैसा बना पाओ। अभी अगर आप लोग देखोगे ये सारी चीज़ें आप नोट डाउन करके रखोगे किस तरीके से थ्योरी अलाइन होता है। फर्स्ट थिंग, अगर कंटिन्यूसली दो या तीन वीक एक डायरेक्शनल या फिर कंटिन्यूसली दो या तीन वीक एक सिंगल साइड मोमेंटम हो रहा है, सेलिंग के साइड हो रहा है, दैट टू कि ऑन एक्सपायरी डे, तो नेक्स्ट वीक थोड़ा सा हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि नहीं ऊपर की तरफ जाएगा। और बार बार ये बताता हूँ सेलिंग ऑलवेज फास्ट, अगर सेलिंग फास्ट नहीं हो रहा है दैट मीन्स मार्केट अगर पॉज ले रहा है तो एक अपसाइड ब्रेकआउट देने के लिए रेडी हो रहा है। सेलिंग कभी आपको टाइम नहीं देता, बाइंग के लिए आपको बहुत टाइम मिल जाता है, इसके लिए इन्वेस्टिंग स्लो एंड स्टडी आप लोग कर सकते हो, लेकिन शॉर्ट मार्केट में मार्केट हमेशा फास्ट के लिए आता है। तो ये दो कंडीशन के हिसाब से आप लोग एक अच्छा ट्रेड आज हम लोग को मिला। यहाँ पे बहुत टाइम तक वेट किया मार्केट, फिर ब्रेकआउट दिया, स्विंग क्रॉस हुआ, उसके डे हाई क्रॉस हुआ, क्रॉस होने के बाद 35,000 एंड 34,800 मैंने आप लोगों को ये पॉइंट बताए थे।
700 800 शॉर्ट कवरिंग हो सकता है, इसके ऊपर एक बड़ा ट्रेंड हो सकता है। वो भी डाटा पॉइंट्स आपको समझ में आ रहा होगा, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करके रखो। हाँ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट याद आया, ट्रेडिंग जर्नल मैंने और एक बार रिफिल कर लिया है, वेबसाइट में सोल्ड आउट हो गया था। कुछ लिमिटेड पीस मैं बनाता हूँ सो that जो लोग जेन्युइन ट्रेडर है उन लोग ही फॉलो करें उसको और उसके अंदर डाटा फिल कर सो that आने वाले टाइम में ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो, देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वेबसाइट का, वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। कुछ लिमिटेड पीस ही बचे होंगे, लास्ट टाइम में सोल्ड आउट हो गया था। चलिए भी हम लोग टॉपिक पे आते हैं। फर्स्ट थिंग, यहाँ पे मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम होने के बाद अभी क्या प्लान करना चाहिए। सिंपल, कल अगर मार्केट यहाँ से क्रॉस होता है तो डेफिनेटली यहाँ पे थोड़ा सा स्लगिश मूवमेंट रहेगा, थोड़ा स्लो मोमेंटम रहेगा। 35,500 के आसपास एक रेजिस्टेंस बन सकता है जाने के बाद, क्योंकि बहुत अच्छा एक ट्रेंड मिला है। तो ये फ्लैट अगर खुलता है, क्रॉस करता है, हम लोग बाई कर सकते हैं। Three to four hundred, thirty five thousand four hundred तक हम लोग का टारगेट होना चाहिए। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल गया तो डेफिनेटली थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर देखने मिल सकता है या फिर थोड़ा सा साइडवेज मार्केट देखने मिल सकता है, क्योंकि इतना बड़ा मोमेंटम क्या है, जितने लोग पोजीशन रखे होंगे बहुत बड़ा अगर गैप अप खुला थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, फिर यहाँ से साइडवेज मोमेंटम हम लोग प्लान कर सकते हैं। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुला तब थोड़ा सा मैं सेलिंग के लिए प्लान करूँगा, दैट टू कि thirty four thousand nine hundred के नीचे अगर कुछ गैप डाउन खुलता है, अगर इन केस मैं इसलिए आपको सिखा रहा हूँ कि नहीं कल ना भी खुले लेकिन ये थ्योरी आपको याद रहे, पॉजिटिव सेंटीमेंट में अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे सेलिंग के लिए प्लान कर सकता हूँ thirty four thousand nine hundred, so that thirty five thousand के ऊपर हम लोग का एक स्टॉप लॉस मिल जाए। चलिए हम लोग निफ्टी देख लेते हैं, सिमिलर स्टोरी निफ्टी में, लेकिन थोड़ा सा मैंने आपको कल भी मना किया था इसको थोड़ा सा साइड में रखना, बैंक निफ्टी फोकस करना बाइंग के लिए, क्योंकि वहाँ पे एक पॉज ले रहा है निफ्टी कंटिन्यूसली। अगर आप लोग देखोगे ये नया लो लगा रहा है। अगर निफ्टी बैंक निफ्टी के जगह होता तो डेफिनेटली हम लोग को ये ट्रेंड भी मिलते, लेकिन बैंक निफ्टी अपने लेवल पे इसी लेवल के आसपास होल्ड कर रहा था, आज फिर एक अच्छा ब्रेकआउट दिया। अभी अगर करंट स्टेज पे देखेंगे ये सारे लेवल नो डाउट टेस्ट हो चुके हैं। अगर हम लोग देखेंगे कंटिन्यूसली ये सारे लेवल टेस्ट हो चुके हैं, तो यहाँ पे एक मोमेंटम स्टिल पेंडिंग है और बहुत अच्छे जगह पे ये ट्रेड कर रहा है। 16,080 के नीचे ही सेलिंग करना पॉसिबल होगा क्योंकि ये लास्ट स्विंग था, उसके नीचे हम लोग प्लान करेंगे। लेकिन अगर करंट स्टेज पे देखेंगे मार्केट अगर नीचे आता है 140 150 के पास कोई बुलिश कैंडल बनाता है, यहाँ पे हम लोग बाइंग कर सकते हैं, छोटा सा स्टॉप लॉस मिलेगा। या फिर अगर फ्लैट खुल के ये क्रॉस करता है तो 280 तक हम लोग का प्लान होना चाहिए। अगर ये नीचे आके यहाँ पे कुछ होल्ड कैंडल बना के फिर क्रॉस करता है तो आप लोगों को यहाँ पे एक अच्छा पैटर्न भी दिख रहा होगा, एक अच्छा मोमेंटम इसके बाद हो सकता है। थोड़ा सा वेट करेंगे कल के दिन कैसे ओपन होता है, फिर अगर फ्लैट खुल के क्रॉस करता है तो हम लोग छोटा स्टॉप लॉस देके प्लान कर सकते हैं बाइंग के लिए। बहुत बड़ा गैप डाउन फिर हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। Don't worry, candle close होने दीजिए वीकली, फिर हम लोग देखेंगे वीकली एनालिसिस भी करेंगे आने वाले टाइम में, तब आपको समझ में आएगा। यहाँ पे अगर देखेंगे एक बड़ा मोमेंटम हुआ, दो दिन ये पॉज ले रहा है, हो सकता है थोड़ा सा और रिट्रेस करे, दैट टू फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास उतना तक प्लान रहेगा। बहुत बड़ा प्लान नहीं करेंगे इसके अंदर, लेकिन फ्लैट खुलना चाहिए क्योंकि एक सेलिंग का प्रेशर रहा है, पॉज लिया है। अगर ये कंटिन्यू होता है तो इस लेवल तक हम लोग प्लान कर सकते हैं। ट्रेंड का टेन फिफ्टीन परसेंट अगर ये करेक्ट होता है तो कोई बड़ा करेक्शन नहीं होगा।
फोर थ्री डबल जीरो के नीचे, क्योंकि ये ये भी राउंड लेवल है, फोर्टी थ्री हंड्रेड के नीचे हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। दस रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है हिंडाल्को, अगर देखेंगे बहुत ही अच्छा पैटर्न में ये ट्रेड कर रहा है, मार्केट ऊपर गया, थोड़ा स्टडी नीचे आया, अभी लास्ट स्विंग क्रॉस नहीं कर पा रहा है नीचे के लिए, अभी पॉज ले रहा है। That means यहाँ पे डबल बटन बना सकता है, तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आ सकता है। 400 के ऊपर क्लोजिंग भी हो चुका है, 408 के ऊपर हम लोग इसको प्लान करेंगे, दो से तीन रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है बजाज ऑटो, अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे कंटिन्यूस मोमेंटम हुआ, पॉज ले रहा है। देखिए आपको समझ में आ रहा होगा जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे शार्ट सेलिंग हुआ, शार्ट सेलिंग के बाद ये फर्स्ट पुल बैक में हम लोग बाई नहीं करते। यहाँ से अगर कोई नेगेटिव कैंडल बन रहा है इसको जल्दी मूव करना चाहिए। अगर यहाँ पे साइडवेज हो गया that means ये सपोर्ट काम आने वाला है, ये रेजिस्टेंस और ज़्यादा टाइम तक होल्ड नहीं करेगा, क्योंकि सेलिंग इज ऑलवेज फास्ट, तो मार्केट ही हम लोग को सेटअप बना के दे रहा है। तो बस आपको ये फॉलो करना है, बहुत ज़्यादा एनालिसिस करने का ज़रूरत नहीं है, बस आप सिंपल चीज़ों को फॉलो करो। यहाँ पर अगर देखेंगे मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर गया, बस एक काम करना, हमेशा कोई भी ट्रेडिंग जर्नल हो ना हो बुक में हमेशा ये सारे पॉइंट लिख के रख लो, सो that क्या होगा आने वाले टाइम में आप इसको रिलेट कर पाओ। तो ये सारे एक्सपीरियंस आपको काम आएंगे, तो अब आपको पता चलेगा कौन से डे पे आपको थोड़ा सा एग्रेसिव होना है और कौन से डे पे आप बायस होकर ट्रेड कर सकते हो। क्योंकि कल के दिन हम लोग डिस्कशन किए थे, मैं थोड़ा सा बायस हूँ बाइंग के लिए और बाइंग के लिए ही मैं प्लान करूँगा, that to कि नहीं थोड़ा सा हम लोग प्लान कर सकते हैं। और मैं आपको बताया था डे हाई क्रॉस करे या फिर डब्ल्यू पैटर्न बनाए या प्राइस एक्शन बनाए, हम लोग उसको प्लान करेंगे बाई करने के लिए। एटलीस्ट ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद डे हाई के बाद जितने लोग बाई किए होंगे दैट ऑल्सो बिकेम ईजी, क्योंकि उसके बाद बहुत अच्छा शॉर्ट कवरिंग हुआ या फिर फ्रेश बाइंग हैपनिंग हुआ, we don't know, लेकिन मार्केट पॉजिटिव साइड मूव किया। तो ये सारी चीज़ें तभी आपको समझ आए जब आप अपना डायरी मेंटेन करोगे। आने वाले टाइम में इससे रेफरेंस ले सकते हो, हाँ ये मल्टीपल टाइम हो रहा है, बस आपको वेट करना है। जिस दिन आपका मल्टीपल प्रोबेबिलिटी मैच कर जाए उस दिन थोड़ा सा आप एग्रेसिव ट्रेड कर सकते हो, फिर आपका अकाउंट थोड़ा सा अच्छे तरीके से ग्रो हो सकता है। यहाँ पे अगर देखें मार्केट कंटिन्यू मूव किया, यहाँ पे नेगेटिव सिनेरियो तो था, लेकिन मार्केट ऑलमोस्ट कहीं गया नहीं है, थर्टी एट हंड्रेड के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। आज एक पॉजिटिव सेंटीमेंट है, दैट मीन्स ये ब्रेकआउट हो सकता है, एक अच्छा हम लोग ट्रेंड के साथ फॉलो कर सकते हैं, एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आ सकता है। थ्री एट सिक्स जीरो के ऊपर हम लोग इसको प्लान करेंगे, दस रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.